हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, dj sir classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हम बात कर रहे थे प्यारे दोस्तों, पिछली क्लास में हमने राजस्थान के इतिहास की बात की थी और राजस्थान के इतिहास के अंतर्गत हम जो पढ़ रहे थे वो पढ़ रहे थे चौहान राजवंश के बारे में चर्चाएं कर रहे थे। भाई चौहान राजवंश की स्थापना कर ली थी हमने, किस प्रकार से चौहान राजवंश का अस्तित्व यहाँ पर राजस्थान में होता है उसके बारे में हमने चर्चाएं की। पिछली क्लास में हम देख चुके थे क्या क्या किस तरीके से और कहाँ तक पढ़ चुके थे प्यारे दोस्तों, उसी को आज आगे बढ़ाते हैं। सर्वप्रथम हम बात करते हैं अर्णोराज की बात करते हैं। अर्णोराज के द्वारा कहा जाता है, अर्णोराज की समय पे कहा जाता है कि अर्णोराज की बात करें तो इससे पहले अजय राज हुआ था। अजय राज तक हम पढ़ चुके थे प्यारे दोस्तों। अजय राज ने कहा जाता है कि यहाँ पर क्या किसका निर्माण, अजमेर का निर्माण करवाया था, यानी कि अजमेर नगर बसाया था। अजमेर नगर बसाने के पश्चात यहाँ पर अजमेर दुर्ग का निर्माण भी करवाया था, जिसे कहा जाता है कि पृथ्वीराज की पत्नी तारा के नाम पर किसी पृथ्वीराज, जो उड़ना पृथ्वीराज था, उसने यहाँ पर का जीर्णोद्धार करवाकर कुछ महलों का निर्माण करवाया था। इस कारण इसे तारागढ़ दुर्ग भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था भाई? तारागढ़ दुर्ग भी कहा जाता था। और तारागढ़ दुर्ग कहा जाने के पश्चात बात करें तो यहाँ पर कहा जाता है प्यारे दोस्तों कि इस दुर्ग में इसे गढ़ बीडली के नाम से पुकारा जाता है। राजस्थान का हृदय कहा जाता है। राजस्थान में अजमेर को राजस्थान का हृदय कहा जाता है। राजस्थान के मध्य स्थित होने के कारण यहाँ पर इसी दुर्ग में ऐसी मान्यताएं हैं कि यहाँ पर घोड़ी की मजार बना हुई है या फिर यहाँ पर मीरान साहब की मजार बनी हुई है। इसी दुर्ग में बात करते हैं तो यहाँ पर ही कहा जाता है कि पुष्कर झील स्थित है अजमेर में। कहाँ पर? पुष्कर झील स्थित है। और पुष्कर झील के बारे में कहा जाता है कि यहाँ पर कार्तिक पूर्णिमा को सबसे भव्य मेला लगता है, जो राजस्थान का सबसे रंगीन मेला कहलाता है। क्या कहलाता है भाई? राजस्थान का सबसे रंगीन मेला कहलाता है, जो पुष्कर झील के किनारे लगता है, जो कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगता है। और आपको पता है कि चंदन राज की पत्नी, हमने पिछली क्लास में बात की थी भाई, चंदन राज की पत्नी जो रुद्राणी थी या आत्मप्रभा जिसका नाम मिलता है पर दोस्तों, वो इस झील के किनारे 1000 दीपक जलाया करती थी। शिव की भक्त थी या योगिनी सिद्धियों में इसे ज्ञान प्राप्त था। प्यारे दोस्तों कहा जाता है कि अब कंडीशन क्या होती है कि हम जो आगे बढ़ने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, अब चलते हैं हम किसकी ओर चलते हैं भाई। अजय राज के बारे में हमने सब कुछ देख लिया था। अजय राज पढ़ने के पश्चात यहाँ पर बात करने जा रहे हैं किसकी, अर्णोराज की बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, अर्णोराज की। अर्णोराज, अजय राज का पुत्र अर्णोराज शासक बनता है। अर्णोराज शासक बनने के पश्चात बात करें तो कहा जाता है प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है, 1133 से लेकर 1133 से लेकर 1100 1133 से लेकर 1155 तक, कहां तक प्यारे दोस्तों? 1155 ईस्वी तक क्या करता है शासन? कौन करता है भाई? अर्णोराज। और अर्णोराज के बारे में कहा जाता है कि ये परमेश्वर और महाराजा धीराज की उपाधि धारण करता है। इसकी उपाधियों की बात करें, किसकी बात करें प्यारे दोस्तों, उपाधि की बात करें तो किसकी उपाधि धारण करता है ये? परमेश्वर। किसकी? परमेश्वर, परमेश्वर और महाराजा धीराज, महाराजा धीराज की उपाधियां धारण करता है। इसकी एक तो परमेश्वर की उपाधि धारण करता है, महाराजा धीराज की उपाधि धारण करता है। कौन करता है भाई? अर्णोराज के द्वारा की जाती है। सबसे प्रमुख बात कहा जाता है कि ये वराह मंदिर का निर्माण करवाता है। कौन प्यारे दोस्तों? वराह मंदिर। किसकी बात करें? वराह मंदिर, वराह मंदिर का निर्माण करवाता है। वराह मंदिर का निर्माण इसी के द्वारा करवाया गया। इसके द्वारा, इसके निर्माण की बात करें, वराह मंदिर, इसका निर्माण अर्णोराज के द्वारा करवाया गया। किसके द्वारा करवाया गया अभी? अर्णोराज के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। वराह मंदिर का निर्माण अर्णोराज के द्वारा करवाया जाता है, जो कहाँ पर है? अजमेर में माना। कहाँ माना जाता है भाई? अजमेर में माना जाता है। इसी के लिए कहा जाता है कि ये जो मंदिर कहाँ पर माना जाता है? अजमेर में माना जाता है। अजमेर में कहाँ पर? पुष्कर में। ये ध्यान रखना, अजमेर में कहाँ पर? पुष्कर। ठीक है, ये विशेष रूप से पुष्कर में ये बना हुआ है। इसका मंदिर है वराह मंदिर। और वराह मंदिर के बारे में कहा जाता है इसका निर्माण अर्णोराज के द्वारा करवा दिया जाता है। अर्णोराज ने इसका निर्माण करवा दिया। और इसको जीर्णोद्धार की बात करें तो समर सिंह के द्वारा इसका जीर्णोद्धार करवाया जाता है। ठीक है, किसके द्वारा करवाया जाता है? समर सिंह के द्वारा इसका जीर्णोद्धार जो करवाया जाता है प्यारे दोस्तों, ये समर सिंह के द्वारा करवाया जा रहा है। समर सिंह के द्वारा करवाया जाता है। किसके द्वारा करवाया जाता है? समर सिंह के द्वारा करवाया जाता है। इस अर्णोराज को आनाजी के नाम से भी जानते हैं, ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। इसे क्या कहा जाता है? आनाजी। आनाजी के नाम से भी इसको जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? आनाजी। आनाजी के नाम से अर्णोराज को आनाजी के नाम से भी जानते हैं, यानी कि अर्णोराज को आनाजी भी कहते हैं। कई जगह आनाजी के नाम से ये मिल जाएगा आपको, तो इसी को क्या कहकर पुकारते हैं हम? आनाजी के नाम से भी कहकर पुकारते हैं। और बात करें कि जहांगीर ने वराह मंदिर की मूर्ति को तुड़वाकर कहा जाता है कि पानी में फेंकवा दिया था। ठीक है, जहांगीर ने इस मंदिर को मूर्ति को, जहांगीर ने इस मंदिर की मूर्ति को, इस मंदिर की मूर्ति को मूर्ति को पानी में फिकवा दिया था, पानी में फिकवा दिया था, ठीक है। कहाँ फिकवा दिया था भाई? पानी में फिकवा दिया था। कहा जाता है कि जहांगीर जो मुगल बादशाह हुआ है, जहांगीर यानी कि अकबर का बेटा सलीम यहाँ का जहांगीर, इसके द्वारा कहा जाता है कि वराह मंदिर की जो मूर्ति थी और इसको उठा लिया जाता है, उठाकर कहाँ पर पानी में फिकवा दिया जाता है, अर्थात अपमान करवाया जाता है भगवान शिव का। और प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है पानी में फिकवा देने के पश्चात, अर्णोराज ने कहा जाता है कि दरबार में देवदत्त और धर्मबोध नामक दो बड़े विद्वान व्यक्ति रहा करते थे। अर्णोराज के विद्वानों की बात करें, अर्णोराज के विद्वानों की बात करें, एक तो धर्मबोध और एक देवदूत, ठीक है। अर्णोराज के विद्वान, अर्णोराज के विद्वान के दरबार में जो विद्वान रहा करते थे प्यारे दोस्तों, एक तो कहा जाता है कि एक तो देवबोध था और एक धर्मबोध। देवबोध और धर्मबोध दो विद्वान इसके दरबार में रहा करते थे। एक तो देवबोध और दूसरा धर्मबोध। धर्मबोध ये दोनों कहाँ रहा करते थे भाई? देवबोध और धर्मबोध जो कहा जाता है प्यारे दोस्तों, इसके दरबार के प्रमुख विद्वान हुआ करते थे। किसके? अर्णोराज के राज दरबार के प्रमुख विद्वान हुआ करते थे। अर्णोराज ने कहा जाता है कि यहाँ पर आना सागर झील का निर्माण करवाया। का निर्माण करवाया 1137 में अर्णोराज के द्वारा आना सागर झील का निर्माण करवाया जाता है। और कहा जाता है जब इससे तुर्कों का आक्रमण हुआ था 1137 में, तुर्क आक्रमण के कारण कहा जाता है कि यहाँ पर भूमि रक्त रंजित हो जाती है। क्या हो जाती है भाई? यहाँ की पूरी भूमि पर रक्त फैल जाता है, रक्त फैल जाता है यानी खून फैल जाता है। खून फैल जाने के कारण इसने आनाजी ने इस भूमि को अपने राज्य के लिए अपवित्र समझा। क्या? इसने इस भूमि को अपने राज्य के लिए अपवित्र समझा और अपवित्र समझने के कारण कहा जाता है कि इस भूमि की जो यहाँ पर रक्त रंजित मिट्टी थी प्यारे दोस्तों, उसको हटवा दिया इसने, यहाँ से खुदवाया और हटा खुदवा कर कहा जाता है एक दूसरे स्थान पर डलवा दिया, जिसे कहा जाता है यहाँ पर एक झील का निर्माण हो जाता है और उस झील को इसी अर्णोराज के नाम पर या आना सागर झील कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? आना सागर झील कहा जाता है। 1137 में आना सागर झील का निर्माण कौन करवाता है भाई? अर्णोराज या आनाजी के द्वारा करवाया जाता है। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आप। चलेगा, बात करते हैं आना सागर झील। इसकी बात करें प्यारे दोस्तों, आना सागर झील, आना सागर झील, आना सागर झील का निर्माण निर्माण की बात करें तो कब होता है? 1137 में। कब होता है भाई? 1137 ईस्वी में। किसने करवाया? के निर्माण की बात करें का निर्माण किसने करवाया भाई? निर्माण किसने करवाया? आनाजी ने। किसने करवाया? आना जी ने या अर्णोराज ने। ठीक है, आनाजी को क्या कहते हैं? अर्णोराज। तो अर्णोराज ने इसका निर्माण करवाया। ठीक है, तो ये विशेष रूप से ध्यान रखना है कैसे करवाया था। तुर्की आक्रमण के कारण, तुर्की आक्रमण के कारण या तुर्की आक्रमण के कारण कहा जाता है कि भूमि रक्त रंजित हो जाती है। तुर्कों के आक्रमण के कारण भूमि रक्त रंजित हो जाती है, रक्त रंजित हो जाती है। तो यहाँ की मिट्टी को, यहाँ की खून से सनी हुई मिट्टी को, खून से सनी हुई मिट्टी को, खून से सनी हुई मिट्टी को आनाजी के द्वारा हटवाया जाता है। आनाजी द्वारा हटवाया जाता है, हटवाया जाता है। इस कारण यहाँ पर एक झील का निर्माण हो जाता है। यहाँ पर झील का निर्माण हो जाता है, निर्माण होता है। ठीक है, जिसे किसके नाम से जानते हैं भाई? आना सागर झील के नाम से जानते हैं। और बात करें तो कहा जाता है कि इसमें लूनी नदी की सहायक नदी चंद्रा नदी का पानी आता है। इसका, इस झील में लूनी नदी की सहायक नदी चंद्रा नदी का पानी आता है। इस झील में लूनी या चंद्रा नदी का, लूनी या चंद्रा नदी का पानी आता है। कौन सी झील में आता है भाई? आना सागर झील में लूनी या चंद्रा नदी का पानी आता है। कहाँ पर आता है भाई? इस आना सागर झील में आता है। ये विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है।
चलेगा, अब बात कर लेते हैं आनाजी के विवाह से संबंधित बात करते हैं भाई, का विवाह किसके साथ होता है, किस प्रकार से होता है, ये थोड़ी सी चर्चाएं करते हैं। विवाह की बात करें तो प्यारे दोस्तों कहा जाता है कि मरु प्रदेश की राजकुमारी सुधवा से इसका प्रथम विवाह हुआ। इसका विवाह हुआ मरु प्रदेश की राजकुमारी सुधवा, कौन? सुधवा से इसका प्रथम विवाह माना जाता है। मरु प्रदेश की राजकुमारी कुमारी सुधवा, मरु प्रदेश की राजकुमारी सुधवा से अर्णोराज का या आनाजी का विवाह हुआ। आनाजी का विवाह कहा जाता है मरु प्रदेश की राजकुमारी का विवाह हो जाता है। और कहा जाता है इससे जगदेव और विग्रहराज चतुर्थ का जन्म हुआ। इससे इसके पुत्र कौन थे प्यारे दोस्तों? इससे किस किस का जन्म हुआ? इससे इसके पुत्रों का जन्म होता है। इससे सुधवा से जो पुत्र प्राप्त होते हैं, सुधवा से जो पुत्र प्राप्त होते हैं उसका जगदेव और विग्रहराज। इससे किस किस का जन्म होता है? जगदेव और विग्रहराज का जन्म हुआ। किसका जन्म हुआ? विग्रहराज का जन्म हुआ। विग्रहराज का जन्म हुआ, ठीक है। इस रानी से यानी कि सुधवा से इसके पुत्र कौन कौन पैदा होते हैं? जगदेव और विग्रहराज इससे पैदा होते हैं। कौन सी रानी से? सुधवा से कहा जाता है जगदेव और विग्रहराज यहाँ पर पैदा हो जाते हैं। अब बात करें तो कहा जाता है कि दूसरा जो विवाह है जयसिंह सिद्धराज की पुत्री से होता है। किससे होता है भाई? दूसरा विवाह जयसिंह सिद्धराज की पुत्री से होता है, ठीक है। दूसरा विवाह जयसिंह सिद्धराज की पुत्री से होता है और कहा जाता है उसका नाम क्या था? कांचन देवी। दूसरा विवाह जयसिंह किससे होता है भाई? जयसिंह सिद्धराज की पुत्री कांचन देवी से होता है। कांचन देवी से होता है। किससे होता है भाई? होता है। इसका दूसरा विवाह किसके साथ होता है भाई? कांचन देवी के साथ होता है। और कांचन देवी से कहा जाता है, कांचन देवी से ही कौन प्राप्त होता है भाई? सोमेश्वर का जन्म होता है। किसका जन्म होता है? सोमेश्वर का जन्म होता है कांचन देवी से। याद रखना, कांचन देवी से किसका जन्म होता है? सोमेश्वर का जन्म होता है। इस कांचन देवी से ही, इस कांचन देवी से सोमेश्वर का जन्म होता है। सोमेश्वर का जन्म होता है। किसका जन्म होता है? सोमेश्वर का जन्म होता है। कौन सी देवी से प्यारे दोस्तों? कांचन देवी से कहा जाता है कि सोमेश्वर का जन्म होता है। ये विशेष रूप से ध्यान रखने योग्य बातें हैं, तो ये आगे चलकर पढ़ेंगे भाई किस प्रकार से आगे चलकर इस राजा बनेगा। ठीक है, नेक्स्ट बात कर रहे हैं, अर्णोराज की हत्या उसके पुत्र जगदेव के द्वारा कर दी गई थी। किसकी? अर्णोराज की हत्या है प्यारे दोस्तों। तो ये तो पुत्र थे, ये भी पुत्र है, ये इसके पुत्र है, क्योंकि मरु प्रदेश की राजकुमारी सुदुआ से इसका विवाह हो चुका। जब विवाह हो चुका तो इससे दो पुत्र प्राप्त हुए थे, इससे सुदुआ से, एक तो जगदेव और एक विग्रहराज। और विग्रहराज की बात करें, कहा जाता है कि ये इसकी हत्या कर देता है। कौन? ये जगदेव। अर्थात अर्णोराज की हत्या कौन करता है? जगदेव करता है। और इस जगदेव को इतिहास में यानी कि चौहानों के इतिहास में कहा जाता है प्रथम पितृहंता शासक कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? इसने इसकी हत्या कर दी अर्णोराज की। अर्णोराज की हत्या कर देने के बाद इस जगदेव को क्या कहा जाता है? प्रथम पितृहंता शासक कहा जाता है चौहान वंश का। और दूसरा विवाह इसका कांचन देवी से कहा जाता है, होता है, लेकिन यहाँ पर देखिए दूसरा विवाह किससे होता है? कांचन देवी से होता है। कांचन देवी से हुआ है तो सोमेश्वर इसके पैदा होता है, यानी कि सोमेश्वर इसके बाद जो है जन्म होता है। चलिएगा, चलिए बेटा बात करते हैं कांचन देवी से, के बाद देखते हैं नेक्स्ट। जगदेव ने अपने पिता कौन प्यारे दोस्तों? अर्णोराज की हत्या कर दी। क्या कर दी भाई? हत्या कर दी। ठीक है, कब? 1155 में। कब कर दी भाई? 1155 ईस्वी में ये इसकी हत्या कर देता है। और हत्या कर देने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है? ये चौहानों का पितृहंता शासक कहलाता है। क्या कहलाता है? चौहानों का पितृहंता शासक कहलाता है। जगदेव चौहान वंश का पितृहंता शासक कहलाता है। क्या कहलाता है? जगदेव पितृहंता शासक कहलाता है। कहाँ का? चौहान वंश का पितृहंता शासक कहलाता है, क्योंकि इसने अपने पिता को मार दिया था। और मार देने के कारण क्या कंडीशन होती है प्यारे दोस्तों, ये क्या कहलाता है? सबसे पहले हमने बात की, देखो यहाँ से अर्णोराज की। अर्णोराज का जो शासनकाल माना जाता है 1133 से लेकर 1155 तक माना जाता है प्यारे दोस्तों। और परमेश्वर और महाराजा धीराज की इसने उपाधि धारण की। वराह मंदिर का निर्माण कहाँ पर करवाया? पुष्कर अजमेर में करवाया। कहाँ पर प्यारे दोस्तों? पुष्कर अजमेर में। कहाँ पर? पुष्कर अजमेर में इसका निर्माण करवाया। और पुष्कर अजमेर में कहा जाता है वराह मंदिर का निर्माण करवाता है तो अर्णोराज ने करवाया इसका निर्माण। इसका जीर्णोद्धार या पुनरुद्धार कहा जाता है किसके द्वारा? समर सिंह के द्वारा करवाया गया। किसके द्वारा करवाया भाई? समर सिंह के द्वारा करवाया गया। जहांगीर ने इसकी प्रतिमा को उठाकर कहाँ पर पानी में फिंकवा दिया था? किसने? जहांगीर ने। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। और क्या बात की प्यारे दोस्तों, अब कंडीशन कहा जाता है कि यहाँ पर अर्णोराज का जो विद्वान थे देवबोध और धर्मबोध, दो विद्वान व्यक्ति हुआ करते थे जो इसके कहाँ पर रहते थे? इसके राज दरबार में, अर्णोराज के राज दरबार में। कहाँ? अर्णोराज के दरबार में रहा करते। कहाँ रहा करते थे? अर्णोराज के दरबार में रहते थे। ठीक है, रहते कहाँ रहते थे भाई? ये अर्णोराज के दरबार में रहते थे। ठीक है, दोनों के दोनों विद्वान थे, बड़े विद्वान व्यक्ति थे, दोनों अर्णोराज के दरबार में रहा करते थे। इसी के द्वारा आना सागर झील का निर्माण करवाया जाता है। किसका निर्माण करवाया जाता है भाई? आना सागर झील का निर्माण करवाया जाता है। आना सागर झील क्यों बनवाई जाती है? मैंने अभी थोड़ी देर पहले कारण बताया आपको। कहा जाता है तुर्कों का आक्रमण होता है अजमेर पे, और तुर्कों का आक्रमण होने के कारण ये भूमि रक्त से रंजित हो जाती है। उस मिट्टी को यहाँ से आना सागर जी के द्वारा हटवाया जाता है। हटवाने के कारण यहाँ पर एक गड्ढा हो जाता है, उस गड्ढे में कालांतर में पानी भर जाता है। पानी भर जाने के कारण एक झील बन जाती है जिसे आना सागर झील कहते हैं। और ये घटना कब की है? 1137 में। इसमें कौन सी नदी का पानी आता है? कहा जाता है लूनी नदी या चंद्रा नदी का पानी इस झील में आता है, याद रखिएगा। इसके पश्चात बात करें तो यहाँ पर क्या कंडीशन होती है इसका विवाह की बात करें तो एक तो मरु प्रदेश की राजकुमारी सुदवा से हुआ था, और इस सुदवा के दो पुत्र पैदा हुए थे। कितने पुत्र पैदा हुए थे? सुदवा से दो पुत्र पैदा हुए थे, एक तो जगदेव और एक विग्रहराज, जिसे विग्रहराज।